नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज ही महाँ पर चार श्टॉक्स के बरे में बात करने वालो बहुत ही बढ़िया स्टॉक है आपको एक मल्टी बैगर रिटन दे सकते हो और Tata Groups के वह न फाइनेस स्टॉक्स है जब आपने पिछली बाल Tata Groups के पहनी स्टॉक्स के बरे में बात कि था तब लगबग लगबग जो TTI में 37 से 280 के रुपीज के आसपास गया था और और आपको बताऊंगा कि इन में कितना पैसा बन सकता है और कितने बड़े हाई लेवल्स के यह स्टॉक से और कितना ग्रोथ यहाँ पर देख सकते हैं तो मैं सभी की चीज़े के बारे में बात करूँगा वीडियो शुरू करते हैं उससे पहले उससे पहले मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूँ आपने मुझे इंस्टाग्राम पे बहुत ज़्यादा प्यार दिया हुआ है तीस हजार में जब वहाँ पे फॉलोवर्स कंप्लिट हो चुके हैं आप अभी तक जॉइन नहीं हुए तो लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा टेलेगराम, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेस्बुक, चारो के लिंक डाल दूँगा प्रட, जस्ट थोढ्रेड एंटन सवन रूपीजे ये स्टॉप का हम चार्ट देखते हैं तो आप यहां पे रिवर्सल सिगनेचार सेस देख सकते हैं reversal signs देख सकते हैं, sign देख सकते हैं, first इसने यहाँ से attempt किया reverse करने का, अगर मैं वाकिछ चीज़े देखू हूँ, तो लगबग लगबग आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जितने भी sellers थे, वो बहुत गंदी तरीके से trap हो चुके, अगर मैं इसकी trend line देखता हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, कि बहुत देख सकते हैं, और उसे और भी नीचे धकलने का प्रायास है कर रहे थे, बट अगर तीन दिन से देखा जाए, तो लगबग लगबग उसका rejection मिल गया है, और stock अब जा चुका है, इसके भी मतलब कल के दिन में भी यह stock बहुत बढ़िया, आपको moment दिखा सकता है, और अच्छे खासे returns दे सकता है, इवन आप इसका call buy करके more return generate कर सकते हैं, और future में भी buy कर सकते हैं, बट stop loss आपका बहुत छोटा होना चाहिए, ताकि अगर market घुम भी जाए, या फिर stock reverse भी हो, तो आपको ज़्यादा नुक्सा ना हो, तो अगर ये company के बारे में और बात करता हो, तो ये company बहुत बड़ी company है, और बाकी चीज़ें आप यहाँ पे screens पे देख सकते हो, तो दुस्तो अगर मैं second stock के बारे में बात करूँ, तो वो है Tata Steel है, भी Tata Steel के बारे में, तो दुस्तो अगर हम Tata Steel के बारे में analysis करते हो, तो आप यहाँ पे देख सकते है, R1 को ये टच करके, मतलब resistance 1 टच करके, respect करके वो नीचे आ रहा है, बट अगर मैं volume पे भी धान देता हो, अगर मैं बारे किसी देखता हो कि volume क्या मुझे कह रहा है, तो यहाँ पे selling pressure भी down आ रहा है, मतलब यहाँ पे यह एक resistance, यहाँ पे यह एक support फिल कर रहा है, और यहाँ से bounce back करने के chances बहुत ज़्यादा है, और अगर first pullback में, अगर stock उपर जाता है, R1 के उपर तो यह बहुत बड़ी rally हो सकते हैं, मेबी stock अभी 1200 से चल रहा है, बड़ मेबी यहाँ पे 1500 से 2000 पे भी जा सकता है, आएगे आने वाले 2-4 महिनों में, तो यह second stock के Tata Steel, जो कि मुझे लगता है बहुत ज़्यादा bullish है, अगर मैं इसका stock P देखू तो वो जर्फ पर से 4 का है, company constantly profitable बनाती जा रही है, और अगर मैं steel industry के बारे में बात करूँ, तो बहुत ज़्यादा demand steel industry में बहुत दिनों से है, अगर continuously demand होती रही, तो यह stock बहुत अच्छा खासा कर सकता है, और one of finest stock में Tata Steel के बारे में देखू, तो मुझे Tata Steel दिखाई देता है, आप यहाँ पर add कर सकते हो, for a long term stock एक multi bag returns दे सकता है, और अगर कल की दिन में में भी यहाँ पर bounce bag ले रहा है, तो आपको यहाँ पर call buy करके भी बहुत बढ़िया profit हो सकता है, दोस्तों, यह second stock था, थर्ड stock के बारे में बात करूँ तो Tata Power है, इसका तब stock एक थोड़ा सा momentum दिया था, इसके उपर मैंने buy करूँ ने कहा था, इतना momentum उसने दिया हुआ था, फिर R1 का थोड़ा सा respect करते हुए, stock बहुत तेजी से गिरा, इसके नीचे मैंने sell करने कहा था, फिर gap down कुला, और बहुत सारी स्टोरी स्टॉक में चल रही है, मेरी continuously भी में, टेलग्राम पे अपडेट देते रहे तहो, इस stock के बारे में, now what I am thinking about this stock, अभी मैं क्या सोच रहा हूँ, यह pivot point जो है, इसके उपर आ चुका है, अभी मैं यहाँ पे bullish trade ले सकता है, इसके reasons देखे जाए, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, बड़ी reversal candle यहाँ पे दिख रही होगी, अगर देखा जाए, तो ने ने बूलियो, तो अच्छा खासा यहाँ पे उसने reversal दिखाया हुआ है, टाटा पावर के fundamental strong से, continuous sector में demand है, और company का बहुत अच्छा portfolio भी है, सभी चीजों के लिए अगर देखा जाए, जैसे कि electric vehicles के लिए, power stations fit कर रहे हैं, और बहुत सारी चीज़े, जो की future में बहुत काम आने वाली, इनका research और बाकी चीज़े बहुत ज़्यादा fast हो रही है, तो यहाँ पर मेरी buying ज़रूर होनी चाहिए, अगर market कल की दिन में इसके उपर close दे देता है, तो मैं यहाँ पर buy कर सकता हूँ, all time high के लिए, अगर all time high आसे देखा जाए, तो आराम से near near to 20% के आसपास है, तो 20% easy आपको बहुत कम दिनों में, महिना दो महिना में दे सकता है, multi bag returns इने future दे सकता है, बढ़ आपको इसको hold करना पड़ेगा, long term time frame के लिए, बाग है, options में भी जा सकते हैं, call buy कर सकते हैं, मैं तो कहता हूँ, इसके नीचे जा कि आप put short कर दीजिए, आपको बहुत बढ़िया पेसे मिलेगा, अभी put short करने के क्यों बात कर रहा हूँ, देखो market यहाँ गुमेगा, यहाँ गुमेगा, यहाँ गुमेगा महिना बर, में भी उपर न जाए, बट इसके अगर नीचे आने से नहीं राभी market, इसके नीचे नहीं आएगा, क्योंकि देखो वॉल्यूम जो है, इसका वो डाउन था, बट वॉल्यूम सिमिलर है, सेलिंग वॉल्यूम बट जो बाइंग वॉल्यूम आया, वो यहाँ पे आप देख सकते बहुत बढ़ा है, इसके नीचे market नहीं आएगा, तो आप यहाँ पे बिंदा यहाँ तक देख सकते हैं, 200 रुपए का call shot कर दीजिये, sorry, 200 रुपए का put shot कर दीजिये और बेठे रही है, बहुत बड़ा पैसा आपको मिलेगा दोस्तों, ओके, तो अगर बात करूँ में, चोते stock के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, Tata Motors, और मैं इसके बारे में देखू, fundamentals के बारे में तो मैं बाद में बात करूँगा, first of all मैं कुछ और चीज़ी आपको explain करना चाहता हूँ, on chart, ठीक है, chart के बारे में बात करूँगा पहले तो, यहाँ पे एक बड़ी reversal candle है, आप यहाँ पे easily देख सकते हो, अभी देखो इतना गंदा मतलब जो seller trap हुआ है, हिसाब के बारे seller trap हुआ है, जो इसमें short covering होगी, उसका कोई हिसाब ने होगा, वो case में बताता हूँ आपको ठीक है, just look at the chart, ज़्यादा दिमाग ने लगा रहा है, fundamentals company ऐसे भी बना लेगी, first, यह candle बनी बहुत मतलब खतरनाक थी, यहाँ पे आप देख सकते है, gap down ही खुली सीधी, यहाँ पे बहुत तगड़ा यहाँ पे इसके call shots किये गए है, अगर मैं देखू, इसके उपर market जा नहीं रहा है, क्योंकि stop loss यहाँ पे रखा हुआ, इसके उपर गया, बट sustain ने कर पाया, again close नीचे हुआ, मतलब यहाँ पे एक बड़ा seller बेठा हुआ, second thing, इसने market बहुत नीचे खीचा, volume constantly upside जा रहा था, जब यह बेच रहे थे, बट एक volume ऐसा आया, जहाँ पे इनको exit करना पड़ा, और अगर आप यहाँ पे दो दिन पहले का अगर data check करते हो, सबसे ज़्यादा short covering Tata Motors में हुए, उसका reason, यहाँ पे बहुत बड़ा buyer था, और लगबग लगबग जितना भी selling बनाई हुई थी pressure, selling pressure बनाया होता, क्योंकि stock बहुत नीचे गया हुआ था उस दिन, पूरा selling pressure उसने absorb कर लिया, जितने भी selling orders थे, उसने buy किये हुए है Tata Motors में, मतलब बड़ा buyer यहाँ पे बेठा हुआ है, second stock move very nice, यहाँ पे देख सकते है, S1 मतलब support 1 के वो उपर close करवाता है, मतलब यहाँ पे बड़ा वो कुछ plan कर रहा है, जू कि आगे आने वाले दिनों में बता चल सकता है, मेभी वो लगबग लगबग pivot point पे भी ले जाए, और मेभी यहाँ पे 500 रुपई उपर भी ले जाए, अभी share price 405 रुपई के आसपास चल रही है, और इसके targets बहुत लंबे होने वाले, अगर आप long term hold कर सकते हो, तो कोरो Tata Motors बहुत कुछ चीजे इंडेस्ट्री में ला रही है, जो कि कोई भी बड़ा player यहाँ पे नहीं सोच रहा है उसके बारे में, अगर आपको यह खरीदना है तो long term के लिए जरूर खरीदेगा, और यहाँ पे आप call भी buy कर सकते हो, put shot मेंने कहा ना कि यहाँ इसके नीचे तुम बिंदास put shot करो, जहाँ पे market घुमाए वाँ पे बिंदास put shot करो, तो यहाँ तक market नहीं आएगा, तुम बिंदास यहाँ पे put shot करके बेठे रहो, ओके, तो आज के लिए इतना ही चार स्टॉक्स मैंने बता दिये है, थेंक यू फॉलोइंग अन माई इंस्टाग्राम 30,000 के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आज के लिए इतना ही मिलता हूँ, कल के वीडियो में, बाकी में वीडियोज लाते रहूँगा, तो वेसे वेसे देखते जाएंगे, टेकनिकल अनलेस से ज्यादा वीडियो रहेंगी, क्योंकि मैं खुद ज्यादा तो FNO ट्रेड्स लेता हूँ, FNO ट्रेडर हूँ इसलिए, बाकी चीज़ा आगे देखते हैं, आज के लिए इतना ही धन्यवाद दिखने के लिए,